चार खंड दी राज्तानी रांची विच काजू दी कीमत 609 पे प्रती किलो है पर तो हनु जान के एहरा नी हुवेगी के थों सिर्फ 200 किलो मीटर दी दूरी ते काजू सिर्फ वीतों 3 पे प्रती किलो विख दै दर असल जामतारा दे नाला बलाक विच काजू दी काश्थ कीती जा दिया जित्थे लगपग पंजा एकड़ विच काजू दी बजाई कीती जा रही है काजू दा उत्पादन हर साल वड़े पदर ते हंदा है स्थानक लोग कच्चे काजू नू ओने पौने पाच वेश दिन देने काजू दे बागल गोन लेई सरकार इसनू तेन साल दे लेई ठेक केते दिन दिया ओवी सिर्फ तेनलाकर पे विच काट समा मिलन करन ठेकेदार द्रक्तां दी सही संबाहनी कर दे ते काजू दी चोरी नालवी चारते प्रवाप पेंदा है इसदे बाव्यूद हर साल पंजात उ सट कौांटल काजू दा उतपादन हुंदा है जिले विच प्रसेसिंग दी काट कारन कच्चे काजू नू पच्मी बंगाल पे जय जन्द है ठेक केदार कच्चे काजू नू एक सो पंजार पे प्रती किलो दी धरनल वेच देने ते प्रसेसिंग कारन तो बाद इसका जूरी कीमत कई गुणा वत जन्द है जिस थान को लोकादी मनिये तासर कारदी मेहरबानी लोकादी जिंदगी बदल सकती है और जो माल उपए उसका तोलाई होता है उसको बंगाल दीखा में हम लोक माल भेज देते हैं परशाष ने काजू दे बाग लगाउन आते एथे प्रसेसिंग प्लांट स्थाप्त करली कई वार पोशिश कीती पर नतीजा सिफर रहा इटीवी पार दी पहल ते जिले दे डिफ्टी कमिशन ने काजू दे बाग दान रेखन कीता उना केहा क्यों प्रसेसिंग प्लांट लगाउन आते काजू दा चाड़वदों ली वदी आउपरा ले करन गे के करम में मैंने उत्सक्ता वर्स वहां प्रहन विकार साथ पतारी कारी के शाथ निक्षन किया था और लोगों से जानकारी प्राप्त की थी काजू बगान बहुत बिष्टित छेत्र में हैं करीब पचास एकड़ में हैं उसके अलावे भी रहती जमीन में भी काजू के पेड़ हैं लेकिन उसका प्रोसेसिंग नहीं होने के कारण समुचित जो लाव मिलना चाहिए अस्थानी लोगों को वो नहीं मिल पा रहा है उसके लिए हम लोग प्रियासरत हैं कि प्रोसेसिंग प्लांट की अस्थापना वहां की जाए उसके लिए हम लोग जो है सो लोगों से संपर्क कर रहे हैं और सरकार के अस्तर पर भी इस बात को जिला प्रशासन उजागर करेगा जामतारा विच काजूदी कास्त करंदा अथा खेतर है प्रशासिंग लांट लगाए जाननाल एथे दे लोकानू ना सिर्फ रोजगार मिलेगा बलके काजूद पादंच चार खंदा नावी देश पार्च जानेया जावेगा पीरोड पोर्ट ETV पारत